Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों आज की इस वीडियो में SSC GD 2024 के स्पेशल एग्जाम का नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आ चुके हैं और इस वीडियो में हम टॉप 100 एमसीक्यू आपको कवर करवाएंगे जो आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा जरूरी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल भी आपको मिले तो आप टेलीग्राम से कनेक्ट हो सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। साथ ही हमने आपके लिए SSC GD की कांस्टेबल की टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी। अगर आपने अभी तक इसमें एनरोल नहीं किया है, इसका डेमो चेकआउट नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार जरूर से विजिट करिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको जो भी डेटा मतलब आपकी एग्जाम में तैयारी करने के लिए लगता है सारा यहाँ पर डला हुआ है, तो आप जरूर से एक बार विजिट कर लीजिएगा। फिर भी कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं गाइस बिना देरी के हमारे पहले क्वेश्चन से, और वन लाइनर के फॉर्मेट में टॉप हंड्रेड क्वेश्चन हम कवर करेंगे। आपके एग्जाम में अब काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है तो इसलिए हम आपको सुपर फास्ट तरीके से ये क्वेश्चंस कवर करवाएंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति के तहत किस वर्ष झांसी का विलय किया था? सही जवाब रहेगा 1854 को, यानी कि लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति के तहत झांसी का जो विलय किया था ये अठारह सौ चौवन में किया था। अगला क्वेश्चन है, एन चिन्ना स्वामी क्रिकेट स्टेडियम किस शहर में स्थित है? सही जवाब हो जाएगा बेंगलुरु, कर्नाटक, यानी कि चिन्ना स्वामी जो स्टेडियम है ये कर्नाटक बेंगलुरु में स्थित है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस शख्सियत को वर्ष 2019 में कथकली नृत्य शैली में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? और इनका नाम है मिलीना साल्विनी। मिलीना साल्विनी जो है इनको 2019 में कथकली नृत्य शैली में इनके योगदान के लिए इनको सम्मानित किया गया था पद्मश्री से। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में मूल का अधिकार सन्निहित है? यानी कि मूल अधिकार जो है किस भाग में संविधान के, तो भाग तीन में देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में जल जीवन मिशन का शुभारंभ किया था। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जल जीवन मिशन का शुभारंभ किया था वर्ष 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्य सेन किस खेल के खिलाड़ी हैं? सही जवाब हो जाएगा बैडमिंटन के, यानी लक्ष्य सेन का जो संबंध है ये बैडमिंटन से है। उन्नीस सौ बानवे में सबसे कम आयु में पद्म भूषण प्राप्त करने वाले नर्तक नर्तकी का नाम निम्न में से क्या था? तो उन्नीस सौ बानवे में सबसे कम उम्र में पद्म भूषण प्राप्त करने वाले नर्तकी का नाम है सोनल मानसिंह, यानी कि हमारा यहाँ से सोनल मानसिंह करेक्ट आंसर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, विश्व के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल में भारत का कितना हिस्सा है? तो ये भारत का जो हिस्सा है ये है दो दशमलव चार प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विकल्प बहु देखिए कौन सा विकल्प बुलिमिया का सबसे अच्छा वर्णन कर, वर्णन करता है? तो बुलिमिया का सबसे अच्छा वर्णन करता है खाने संबंधित विकार। नेक्स्ट है, उत्तर भारत के लोग किस त्योहार पर देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश की एक साथ पूजा करते हैं? तो दिवाली का त्योहार होता है, जहां पर उत्तर भारत के जो लोग होते हैं दिवाली के त्योहार पर गणेश भगवान गणेश और लक्ष्मी जी की एक साथ पूजा करते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के अनुसार देश का अर्थ है ग्रामीण क्षेत्रों के लिए अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ख के अधीन गठित स्वायत्त शासन वाली एक संस्था। तो इसका आपका करेक्ट आंसर पंचायत हो जाएगा, यानी कि पंचायत का अर्थ है ग्रामीण क्षेत्रों के लिए अनुच्छेद 243 ख के अधीन गठित स्वायत्त शासन वाली एक संस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन भारत में निर्धनता रेखा का आकलन करने के प्रतिदर्श सर्वेक्षण कौन कराता है? तो ये कराता है एन एस एस ओ, है ना, नसो। आपका करेक्ट आंसर है एन एस एस ओ, ये कराता है सर्वेक्षण। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अप्रैल 2022 में भारत के खैरागढ़ छत्तीसगढ़ से विधानसभा के सदस्य बनी? तो ये यशोदा वर्मा बनी थी। 2022 में भारत के खैरागढ़ छत्तीसगढ़ से विधानसभा के सदस्य ये बने थे अप्रैल 2022 में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है, कृषि में गाय के गोबर का उपयोग किसके रूप में किया जाता है? तो जैविक उर्वरक के रूप में गाय के गोबर का यूज होता है। जून 2022 में मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति एसीसी द्वारा राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इनका नाम है दिनकर गुप्ता। अगला क्वेश्चन है, कौन सा जलमार्ग अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है? तो ये पनामा नहर है जो कि प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है। नेक्स्ट है, एक बर्तन लंबे समय तक नम हवा के संपर्क में रहता है, यहाँ एक हल्की हरी कोटिंग प्राप्त करता है। बर्तन किससे बना हुआ है? तो ये तांबे से बना हुआ बर्तन है। नेक्स्ट है, देश की स्वतंत्रता से पहले भारत मुख्य रूप से अपने किस उद्योगों के लिए जाना जाता था? तो ये हस्तशिल्प उद्योगों के लिए भारत जाना जाता था स्वतंत्रता से पहले। कच्चे तेल, पेट्रोलियम उत्पादों और प्राकृतिक गैस को स्थानांतरित करने के लिए अब परिवहन के किस साधन का उपयोग किया जा रहा है? तो पाइपलाइन का यूज़ किया जा रहा है इनको स्थानांतरित करने के लिए, यानी इनका ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए कच्चे तेल, पेट्रोलियम उत्पादों, प्राकृतिक गैस का इनके लिए क्या किया जा रहा है कि इनके लिए पाइपलाइन का यूज़ किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, रिक्तिस्तान ने यानी डैश ने हर्षवर्धन के दरबार में बहुत समय बिताया और उन्होंने जो कुछ देखा उसका विस्तृत वर्णन विवरण उन्होंने दिया है। तो स्वेन सांग आपका करेक्ट आंसर रहेगा। स्वेन सांग, इन्होंने हर्षवर्धन के दरबार में बहुत अधिक समय बिताया और उन्होंने जो कुछ देखा उसका विस्तृत विवरण उन्होंने दिया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, त्रिशूर पूरम उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? त्रिशूर पूरम जो उत्सव है ये केरल राज्य से संबंधित है, केरल में मनाया जाता है। विटामिन सी क्या है? तो ये एंटीऑक्सीडेंट है विटामिन सी। दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन सर्वप्रथम किस वर्ष हुआ था? तो 1984, 1984 में पहली बार दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन हुआ था। अगस्त 2022 में की गई घोषणाओं के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ में भारत के लिए कार्यकारी निदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया? सही जवाब हो जाएगा कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को आईएमएफ में भारत के लिए कार्यकारी निदेशक के रूप में तैनात किया गया या नियुक्त किया गया।
देखिए, ग्रीष्म ऋतु स्थानीय तूफानों का मौसम होता है जिसमें जिनमें तीव्र हवाओं के साथ साथ गरज वाली जो मूसलाधार वर्षा है ये होती है। इसके साथ प्राय हिमवृष्टि भी होती है। पश्चिम बंगाल में इन तूफानों को किस नाम से जाना जाता है? तो इनको काल बैसाखी पश्चिम बंगाल में बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, शतरंज के वर्गाकार खानों की क्षैतिज पंक्तियों को क्या कहा जाता है? तो इनको रैंक बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, रासेश्वर सेकिया बार बयान किस नृत्य से संबंधित है? तो इनका संबंध सत्रिया नृत्य से है। सत्रिया जो कि शास्त्रीय नृत्य है असम का, इससे संबंध हो जाएगा रासेश्वर सेकिया का। भारत में कौन सा गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत उपलब्ध है? तो ज्वारी, पवन और सौर, ये तीनों उपलब्ध है भारत में, ज्वारी ऊर्जा, पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा। भारत में सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का प्रमुख केंद्र निम्न में से किसे माना जाता है? तो बेंगलुरु को माना जाता है सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का प्रमुख केंद्र। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रीज का प्रमुख केंद्र ये है बेंगलुरु। अगला क्वेश्चन है, राज्यों की परिषद को किसके नाम से जाना जाता है? तो इसको राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। राज्यों की परिषद को राज्यसभा के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है ग्रीडा लोक नृत्य मध्य प्रदेश राज्य में किसके दौरान किया जाता है? जब रबी की फसल कटाई के लिए तैयार होती है, है ना। तो ग्रीडा जो नृत्य है, ग्रीडा नृत्य इसका नाम है, ये सर्दी के दौरान किया जाता है जब रबी की जो फसल होती है कटाई के लिए तैयार होती है। अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता संरक्षण नियम 2021 के अनुसार जिला आयोगों के पास उन शिकायतों पर विचार करने का अधिकार होगा जहां प्रतिफल के रूप में भुगतान की गई वस्तुओं या सेवाओं का मूल्य डैश है, तो 50 लाख रुपए से अधिक है वहां पर यह होगा। अगला क्वेश्चन है, सिरके में उपस्थित अम्ल का रासायनिक नाम क्या है? तो एसिटिलिक एसिटिक अम्ल आपका करेक्ट आंसर है, सिरके में यह उपस्थित होता है। भारत में कार्यबल आबादी में कौन से लोग जो है शामिल नहीं होते हैं? तो चौदह वर्ष के जो लोग हैं ये शामिल नहीं होते कार्यबल यानी वर्कफोर्स में। अगला क्वेश्चन है, डैश बराबर डैश is equals to अर्थव्यवस्था के सभी फर्मों के सकल मूल्यवर्धित का कुल योग है, तो ये जीडीपी है, जीडीपी जीडीपी है ना, ये अर्थव्यवस्था के सभी फर्मों के सकल मूल्यवर्धित का कुल योग होता है। भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है मई 2022 के अनुसार? तो 11 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक के संस्थापक है? इनका नाम है मोहम्मद यूनुस। अगला क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन में किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? तो बम्बई विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी 1857 को। भारत के जम्मू और कश्मीर के किस राजनीतिक नेता ने नवंबर 2022 में किश्तवाड़ डोडा बेल्ट की तीन दिवसीय यात्रा शुरू की? तो गुलाम नबी आजाद इनका नाम है, इन्होंने की थी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से शुंग वंश की स्थापना किसने की? पुष्यमित्र शुंग आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत में हरित क्रांति का पहला चरण डैश के दशक के मध्य से डैश के दशक के मध्य तक था। तो भारत में हरित क्रांति का जो पहला चरण है ये 1960 से 1970 के दशक के मध्य तक था, यानी कि 1960 से 70 के दशक के मध्य भारत में हरित क्रांति जो है इसका पहला चरण था, ध्यान रखिएगा। और गाइस SSC GD के लिए स्पेशल हमने टेस्ट सीरीज आपके लिए लॉन्च कर दी, अगर आपने विजिट नहीं किया है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो आप वहाँ पर विजिट कर सकते हैं। इनरोल नहीं किया कर लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छे स्पेशल ऑफर चल रहे हैं। आप सभी की डिमांड पर ही स्पेशल लेकर आए हैं, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार जरूर से विजिट करिएगा। फिर भी कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है, तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, एनपीएस एक स्वैच्छिक परिभाषित योगदान सेवानिवृत्ति बचत योजना है जो ग्राहकों को सुव्यवस्थित बचत से अपने भविष्य के बारे में इष्टतम निर्णय लेने में सक्षम बनाती है। तो ये राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली ये होती है NPS, national pension scheme, pension scheme ये होती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में 10 की जनगणना कराने की जिम्मेदारी किस मंत्रालय की है? तो गृह मंत्रालय की होती है 10 की जनगणना कराने की जिम्मेदारी। 1 मई 2022 को देखिए, 1 मई 2022 से नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो सुमन बेरी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सुमन बेरी ने 1 मई 2022 से नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है। अगला क्वेश्चन है, 2019 में भारत रिक्त स्थान मिलियन टन इस्पात का विनिर्माण कर संसार में कच्चे इस्पात उत्पादकों में दूसरे स्थान पर था। तो 111 आपका करेक्ट आंसर है। 111 मिलियन टन इस्पात का विनिर्माण कर संसार में कच्चे इस्पात उत्पादकों में दूसरे स्थान पर भारत है 2019 में। अगला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2018 का आयोजन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया? तो इंडोनेशिया में इसका आयोजन किया गया। कोशिका आकार का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? लाल रक्त कोशिका गोलाकार होती है, आप सभी को बताइए। पैसी कोशिका है ये तर्कुरूपी होती है। तो इनमें से दोनों ही सही है, यानी कि 1 और 2 दोनों सही है। अगला क्वेश्चन है, हेमिस पर्व मुख्य रूप से कहाँ पर मनाया जाता है? तो ये लद्दाख में मनाया जाता है। हेमिस महोत्सव कह लीजिएगा, पर्व कह लीजिएगा या त्योहार कह लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, पुरुषों की श्रेणी में फेंके जाने वाले डिस्कस में प्रयुक्त डिस्कस का व्यास और वजन कितना होता है? तो वजन में देखिए, वजन में 2 किलोग्राम होता है और व्यास होता है 22 सेंटीमीटर। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से तत्व की परमाणु संख्या 33 है? तो आर्सेनिक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऊपर से मृदा की तीसरी परत की पहचान कीजिएगा। तो ऊपर से मृदा की जो तीसरी परत है यह अर्धस्तरीय अपक्षयी आधारी चट्टानें होती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य भारतीय संविधान के 42वें संशोधन द्वारा नहीं जोड़ा गया था? तो ये 6 से 14 वर्ष की आयु के बीच के बच्चे या प्रतिपाल्य को शिक्षा के अवसर प्रदान करना, ये नहीं जोड़ा गया था 42वें संविधान संशोधन के द्वारा। सितंबर 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा यस बैंक और के गैर कार्यकारी अंशकालीन अध्यक्ष के रूप में किसे मंजूरी दी गई? तो रामा सुब्रमण्यम गांधी, इनको सितंबर 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा यस बैंक के गैर कार्यकारी अंशकालीन अध्यक्ष के रूप में इनको चुना गया। 1971 के भारत और पाकिस्तान युद्ध के समय कौन सी पंचवर्षीय योजना भारत में चल रही थी? तो चौथी पंचवर्षीय योजना चल रही थी उस टाइम पर, भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था 1971 में। तो इनका डेज आपको डेट भी याद होनी चाहिए, कौन सी पंचवर्षीय योजना कब चली थी, आप आसानी से क्लिक कर लेंगे। हो सकता है आपसे युद्ध पूछ लिया जाए, कुछ स्पेशल इशूज हुआ था उस टाइम पर वो उसके बारे में पूछ लिया जाए, जैसे कि युद्ध हुआ था, या फिर प्रधानमंत्री पूछ लिया जाए, वित्त मंत्री पूछ लिया जाए कि उस टाइम पर कौन वित्त मंत्री थे, कौन प्रधानमंत्री थे, गृह मंत्री कौन थे। इस तरह से एक चीज़ें आप याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है, गोफ नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो सही जवाब हो जाएगा गोवा का ये। देश के पास भारत में बैंक नोट जारी करने का एकमात्र अधिकार है, तो ये भारतीय रिजर्व बैंक के पास में होता है। अगला क्वेश्चन है, और अपर्णा सतीसन को किस नृत्य शैली में, है ना, और अपर्णा सतीसन को किस नृत्य शैली में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए प्रतिष्ठित भरत शास्त्र नृत्य प्रवीण राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया? इनका नाम सही जवाब हो जाएगा यहाँ से कुचिपुड़ी नृत्य शैली में इनको सम्मानित किया गया। चूंकि मौर्य साम्राज्य इतना बड़ा था इसलिए अलग अलग हिस्सों पर अलग अलग शासन किया जाता था। देश के आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। किसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था? तो पाटलिपुत्र जो था इसके आसपास के जो इलाके थे इन पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी के लिए एक आवश्यक योग्यता नहीं है? तो उच्च शिक्षा एक आवश्यक योग्यता नहीं है। अगला क्वेश्चन है, खलीफा की तत्कालीन शक्तियों की रक्षा के लिए किसमें बंबई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था? कब किया गया था, है ना? तो मार्च 1919 में बंबई में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया था खलीफा की तत्कालीन शक्तियों की रक्षा के लिए। अगला क्वेश्चन है, स्वदेशी आंदोलन को लोगों पर सबसे अधिक प्रभाव किस क्षेत्र में पड़ा? तो स्वदेशी आंदोलन का सबसे अधिक जो प्रभाव पड़ा ये बंगाल में पड़ा। विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किस देश का है? तो ये भारत का है। जुलाई 2022 में भारत के शिवसेना के किस नेता को महाराष्ट्र से राज्यसभा का संसद चुना गया? तो संजय राउत आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अगस्त 2022 में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद CSIR की पहली महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही जवाब हो जाएगा नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी, करेक्ट आंसर आपका है। बुद्ध पूर्णिमा जो गौतम बुद्ध के भक्तों द्वारा मनाई जाती है को निम्नलिखित में से किस राज्य में सागा दावा के नाम से जाना जाता है? तो सिक्किम में इसको सागा दावा के नाम से जाना जाता है गौतम बुद्ध पूर्णिमा को, जो कि गौतम बुद्ध के भक्तों के द्वारा मनाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक क्रिकेटर नहीं है? तो साइना नेहवाल ये क्रिकेटर नहीं है, साइना नेहवाल क्रिकेटर नहीं है। रवि कीर्ति ने निम्नलिखित में से किस चालुक्य शासक की प्रशस्ति की रचना की? तो ये की थी इन्होंने पुलकेशिन द्वितीय की। अगला क्वेश्चन है, सत्रिया निम्नलिखित में से किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो ये असम का है, अभी हमने बताया था आपको। बैडमिंटन एकल खेल में यदि दोनों खिलाड़ियों के उनतीस अंक हैं तो उनमें से एक किस अंक पर खेल जीतेगा? तो एक जो होगा वो तीसवां अंक जो होगा उस पर खेल जीत जाएगा। सरकार का हस्तक्षेप चाहे मांग का विस्तार करने के लिए हो या इसे कम करने के लिए, देश या रिक्त स्थान कार्य कहलाता है। ये जो होता है स्तरीकरण बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड की अभिक्रिया में बनने वाला सफेद अपक्षय क्या कहलाता है? तो बोरियम सल्फेट इसको बोला जाता है, बेरियम सल्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसका उपयोग बोरा, चटाई, रस्सी, सूत, कालीन और अन्य कलाकृति बनाने में किया जाता है। यहाँ किस फसल की बात की जा रही है? तो यहाँ पर जूट की बात की जा रही है। जूट का यूज जो यूज है, बोरा, चटाई, रस्सी, जूट, सूट, कालीन, ये सब बनाने में जूट का यूज होता है, तो जूट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे राजीव गांधी पुरस्कार, इंदिरा प्रियदर्शिनी सम्मान, रोटरी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अवार्ड मिले हैं? तो ये शोभना नारायण को मिले हैं। शोभना नारायण, इनको राजीव गांधी पुरस्कार, इंदिरा गांधी प्रदर्शनी सम्मान, रोटरी अंतर्राष्ट्रीय अवार्ड, ये सारे अवार्ड इनको मिले शोभना नारायण को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा का कार्यकाल जब तक भंग ना हो उसकी पहली बैठक की नियत तारीख से डेज तक होती है, तो ये पाँच वर्ष तक होता है। अगला क्वेश्चन है, किस कारण से आयातित सामान अधिक महंगा होता है? तो प्रशुल्कों से ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? तो बैंक सेवाएं ये प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लू किस ऋतु की विशेषताएं हैं? तो ये ग्रीष्म ऋतु की विशेषताएं हैं लू। स्टार्टअप इंडिया को डैश के अंतर्गत लॉन्च किया गया था, तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के तहत स्टार्टअप इंडिया को लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार भारत में साक्षरता दर कितनी थी? तो ये थी चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, किशोरों को प्रतिदिन औसत मात्रा वाले कितने संतुलित आहार देने चाहिए? तो तीन देने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने अवध पर कब कब्जा कर लिया था? तो अठारह सौ छप्पन को अंग्रेजों ने अवध पर कब्जा कर लिया था। भारत में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की थीम क्या थी? तीव्र और अधिक समावेशी विकास की ओर, इसकी थीम थी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश केवल पादप कोशिकाओं में मौजूद होते हैं, तो ये प्लास्टिड्स होते हैं, ये कि केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। जुलाई 2022 में युवजन श्रमिक रायतु कांग्रेस पार्टी के आजीवन अध्यक्ष के रूप में किसे निर्वाचित किया गया? तो इनका नाम है जगन मोहन रेड्डी को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सरकार के राजस्व बजट का हिस्सा नहीं है? तो योजना पूंजीगत व्यय ये सरकार के राजस्व बजट का हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापार की गई व्यापार की गई वस्तुओं और सेवाओं के कुल मूल्य को व्यापार का क्या माना जाता है? तो इसको व्यापार की मात्रा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निशागंधी नृत्य उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो केरल में मनाया जाता है निशागंधी नृत्य उत्सव, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा तिलहन रबी फसल और खरीफ फसल दोनों के रूप में उगाया जाता है? तो रबी फसल है ना, ये तिलहन है और इसको रबी और खरीफ दोनों में उगाया जाता है, इसका नाम है अरंडी के बीज। इसको रबी और फसल खरीफ फसल दोनों के नाम से जाना जाता है। भारत के राष्ट्रीय खेल 2022 का छत्तीसवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया गया? तो गुजरात आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 2022 का जो संस्करण हुआ राष्ट्रीय खेल 2022, ये इसका छत्तीसवां संस्करण था जो कि गुजरात में आयोजित किया गया। अगला क्वेश्चन है हमारा, शास्त्रीय नृत्य की अल अलरमेल वल्ली है ना, इनका नाम ही ये है अलरमेल वल्ली, तो ध्यान रखिएगा शास्त्रीय नृत्य की है अलरमेल वल्ली, जिन्हें रिक्त स्थान के या डैश के लिए जाना जाता है को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। तो ये जो शास्त्रीय नृत्य की है इनका नाम है अलरमेल वल्ली, इनको भरतनाट्यम से इनका संबंध है, पद्म भूषण इनको मिला है। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद कितने सूक्तों का संग्रह है? तो ये 1028 सूक्तों का संग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेघालय की कौन सी पहाड़ियों में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो ये खासी पहाड़ियां हैं मेघालय की, जहां पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है। अगला क्वेश्चन है, स्पेलेराइट स्पेलेराइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है? तो ये जिंक का होता है। भारत के संविधान का अनुच्छेद 17 किससे संबंधित है? अस्पृश्यता का अंत आपका करेक्ट आंसर रहेगा। निम्नलिखित में से किस मामले में लोकसभा राज्यसभा को समान शक्तियां प्राप्त नहीं है? धन विधेयक पारित करने के मामले में लोकसभा और राज्यसभा को समान शक्तियां प्राप्त नहीं है। निम्नलिखित में से कौन मार्च 2022 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने? तो इनका नाम है योगी आदित्यनाथ। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भारतीय मुक्केबाजी है ना, प्रसिद्ध भारतीय मुक्केबाज मैरी कॉम किस राज्य से संबंधित है? इनका नाम है मणिपुर, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए गाइस, नए मुख्यमंत्री भी अभी हाल ही में 5 राज्यों में नए चुनाव हुए, आप सभी को पता ही है, तो नए मुख्यमंत्री बने हैं, है ना, वहाँ पर डिप्टी सीएम भी बने हैं, राज्यपाल भी कुछ राज्यों के चेंज हुए हैं। तो इसके लिए हमने एग्जाम टाउन चैनल पर नई वीडियो दे दी है, जहाँ पर हमने पूरा आपको कवर करवा दिया है। इसके अलावा जनवरी से लेकर दिसंबर तक का वीडियो भी हमने डाल दिया है पूरा करंट अफेयर का टॉप 100 के फॉर्मेट में। अगर आपने नहीं देखा है तो सीधे सीधे आप देख के जाएगा, 110% क्वेश्चंस बनेंगे, क्योंकि हम लगातार वहां पर आपको जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स है special topic wise current affair national का कवर करवा रहे हैं। तो जल्दी से आप देखिएगा, नया वीडियो ब्रांड एम्बेसडर वाला जल्द आने वाला है, तो उसको भी आप जरूर से देख लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चंस लगातार आपके बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उत्सव को उत्सवों का उत्सव कहा जाता है? तो ये हार्नबिल उत्सव है, इसको उत्सवों का उत्सव बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वस्तु, किन वस्तुओं या सेवाओं की अंतर्राज्यीय आपूर्ति पर कर लगाने और संग्रह करने का प्रावधान करने के लिए एक अधिनियम पारित किया गया था? तो केंद्रीय वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश त्रिपुरा को पश्चिम और उत्तर और दक्षिण दिशाओं से घेरता है? तो ये बांग्लादेश है, त्रिपुरा को पश्चिम, उत्तर और दक्षिण दिशाओं से घेरता है। बांग्लादेश आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइस, जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि हम टॉप 100 क्वेश्चंस कवर करवाए थे, करवाएंगे, हम आपको टॉप 100 क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करवा चुके हैं। और इसी तरह से डेली हम आपके लिए 100 100 क्वेश्चंस लेकर आएंगे, यानी कि डेली अगर हम 100-100 क्वेश्चंस भी आपको कवर करवा देंगे गाइस, तो एग्जाम तक हम आपको काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस कवर करवा चुके होंगे और इनसे आपके एग्जाम में आपको सीधे सीधे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपके PYP के हैं, कुछ क्वेश्चंस नए फॉर्मेट के हैं। तो सारे क्वेश्चंस आप अच्छे से देख के जाइएगा, क्योंकि यहीं से क्वेश्चंस आपके रिपीट होंगे, है ना। और इसमें हम जीके, जीएस और सीए करंट अफेयर सारे मिक्सअप क्वेश्चंस डाल रहे हैं ताकि आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। ये प्रैक्टिस सेट हमारा फर्स्ट है, क्लियर है? इसके बाद में भी आपको लगातार वीडियोस हम देते रहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको कुछ एक्स्ट्रा और दिया जाए तो आप इस टेस्ट सीरीज़ में इनरोल कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जितने भी टेस्ट डले हैं बिल्कुल आपके लिए रामबाण साबित हो गया, ऐसा आप मान सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर एक बार डेमो जरूर से चेकआउट करिएगा। डेमो जो है इसका कोई भी चार्ज नहीं है। आप डेमो का सौ वाला जो टेस्ट है इसका आप एक बार इसको देकर देखिएगा, आपको पसंद आए तो आप इनरोल करिएगा, अदरवाइज मत करिएगा। पहले एक बार डेमो चेकआउट करिएगा, डेमो में आपको सारी चीज़ें पता चलेगा किस तरह का कंटेंट यहाँ पर आपको दिया जा रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फिर भी कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, टेलीग्राम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिली है, तो डिस्क्रिप्शन से जरूर से विजिट कर लीजिएगा। साथ ही एप्लीकेशन की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, वहाँ से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। क्लियर है गाइस? साथ ही इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।